दिप्रेंट के यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और ताजा अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन दबाएं ट्विटर पर 3 मिलियन यानी 30 लाख से ज्यादा ट्वीट्स हो चुके हैं ये ट्रेंट भारत के यूआओं और खासकर स्टुडेंट्स का सरकार के प्रती नाराजगी जो एक्जाम्स है उनमें जो डिले होता है उसको लेकर विरोध और सरकारी नोकरियों की मांग को लेकर मुहीम को दर्शाता है इसे विपक्षी दलों का भी समर्थन अब मिल चुका है अलग-अलग संगठन अब इसके समर्थन में उतर आए हैं इसके शुरुआत पिछले महीने ही हो गई थी जब पीम मोदी के रेडियो कारेकरम मन की बात के एपिसोड को यूट्यूब पर अफ्लोड किया गया दो दिन में ही युवाओं ने डिस्टल प्रोटेस्ट के तौर पर इस कारेकरम को डिसलाइक करना शुरू कर दिया उसके बार भाजपा पार्टी ने इसे कॉंग्रेस की शाज़िश करार दिया और कहा कि सारे डिसलाइक विदेशों से आ रहे हैं लेकिन युवाओं की नराजगी सिर्फ डिसलाइक सक ही नहीं रुकी उन्होंने घोशना की कि 9 सितंबर को देश के अलग-अलग हिस्सों में रात को 9 बचकर 9 मिनट पर टॉर्च, मोबाइल फ्लेश और दिये जलाकर सरकार का विरोध किया जाएगा और अगले दिन युवाओं ने सोशल मीडिया को अपने विडियो से भरवी दिया फिर घोशना की गई कि 17 सितंबर को पीम मोधी का जो सत्तरवा जर्म दिन है वो विरोधगारी दिवस के रूप में मनाएंगे आपको बता दें कि पिछले कुछ हफ़तों से देश के चातर और युवाओं ने सरकार के खिलाफ अपनी मुहीम को सोशल मीडिया पर तेज कर दिया है विरोधगारी के साथ स्टूडेंट्स SSC और रेलवे की परिक्षाएं समय पर ना होने और नोकरियों के लिए जो तैस समय पर नियुक्तिया होनी चाहिए वो नहीं होने से भी नराज है कॉंपिटिटिव एक्जाम्स के तैरी कर रेले स्टूडेंट्स की मांग है कि जो वेकेंसी निकाली जाए उसका एक्जाम टाइमली और नतीजा भी समय पर खुशित किया जाए इसके अलावा भी कई सारी उनिवरसिटीज ने मनमानी फीस स्टूडेंट से वसूली और जिसको लेकर वो नराज थे और सरकार से लगातार गुहार कर रहे थे अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करिए ये वाला वीडियो शेयर करिए और दिपरिंट को सोशल मेडिया हैंडल्स पर फोलो करिए मैं जोती आदव दिपरिंट